नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ paracetamol के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे कि paracetamol क्या है, इसकी क्या फार्माकोलॉजी है, क्या थेराप्यूटिक इफेक्ट है और इसका क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। लेकिन इस paracetamol के फार्माकोलॉजी समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग ये कुछ फैक्ट्स हैं, उन फैक्ट्स को जानने और समझने की कोशिश करते हैं। paracetamol हर घर में पाया जाता है और हम सभी को मालूम है कि paracetamol का यूज हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को, इंक्रीज्ड बॉडी के टेम्परेचर को रिड्यूस करने में के लिए यूज करते हैं। मीन्स हमारे बॉडी में यदि कोई Fever है उस Fever को कंट्रोल करने के लिए हम paracetamol का यूज करेंगे। इसका मतलब हुआ कि paracetamol हम लोग Antipyretic ड्रग के रूप में यूज करते हैं। इसके अलावा paracetamol एनाल्जेसिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है और very poor anti inflammatory effect भी प्रोड्यूस करेगा, लेकिन हम इसे Antinfkammatory agent के रूप में यूज नहीं करते। हम सभी को मालूम है कि जो भी ड्रग एनाल्जेसिक हो या Antipyretic हो या Antinfkammatory हो, उन्हें एक स्पेशल कैटेगरी के अंदर रखा जाता है जिसे कहते हैं non steroidal anti inflammatory drugs. जितने भी ये NSAIDs हैं, non steroidal anti inflammatory drugs हैं, ये ड्रग्स प्रोस्टाग्लैंडिन्स के सिंथेसिस को ब्लॉक करता है। प्रोस्टाग्लैंडिन के बायोसिंथेसिस को ब्लॉक करेंगे और उसके द्वारा ये analgesic, antipyretic and anti inflammatory effect produce करता है। paracetamol भी प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक करेगा, लेकिन ये paracetamol will act as a good antipyretic agent, moderate analgesic agent and very poor anti inflammatory agent. ऐसा क्यों? प्रोस्टाग्लैंडिन्स के ब्लॉक होने से इसे तीनों इफेक्ट प्रोड्यूस करनी चाहिए थी, anti inflammatory, analgesic and antipyretic, लेकिन ये it is a good antipyretic, moderate analgesic and very poor anti inflammatory agent. ऐसा क्यों है, इसके बारे में आज हम लोग जानकारी हासिल करेंगे।
दूसरा फैक्ट्स ये है कि जो भी ड्रग प्रोस्टाग्लैंडिन्स को सिंथेसिस को ब्लॉक करती हैं, उन ड्रग को हम लोग एक स्पेशल ग्रुप के अंदर रखते हैं और उसका नाम दिया गया non steroidal anti inflammatory drugs. लेकिन जो paracetamol है, it is not a non steroidal anti inflammatory drug. फिर प्रश्न ये है कि जब सारे ड्रग जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स को सिंथेसिस को ब्लॉक कर रहे हैं और नॉन स्टेरॉयडल हैं केमिकली, तो उसे हमने एक ग्रुप में रखा। paracetamol भी एक नॉन स्टेरॉयडल ड्रग है, लेकिन हम इसे non steroidal anti inflammatory drug के रूप में नहीं जानते, इसे हम लोग एनसेड्स के ग्रुप के अंदर नहीं रखते। एक और पॉइंट है कि जो ड्रग एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं by acting on the central nervous system, वैसे ड्रग का हम लोग नाम देते हैं it is narcotic drug. लेकिन जो paracetamol है, ये ड्रग भी एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है बाय एक्टिंग ऑन CNS, लेकिन इसे हम लोग नारकोटिक ड्रग के रूप में नहीं जानते और इसे हम रखते हैं under category non narcotic drug. तो आज की क्लास में हम लोग इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे कि इसे हम क्यों नॉन नारकोटिक ड्रग करते हैं, इसे हम क्यों non steroidal anti inflammatory drugs group के अंदर नहीं रखते, और ये ड्रग क्यों गुड Antipyretic है, मॉडरेट एनाल्जेसिक है and very poor anti inflammatory agents है। तो चलिए आज हम लोग अपने क्लास को शुरू करते हैं about some information of this paracetamol. सबसे पहले जो paracetamol है, इस paracetamol का हम लोग एक और नाम देते हैं, that is called acetaminophen. Means paracetamol का दो नाम हो गया, एक वर्ड है that is the paracetamol और दूसरा हम लोग इसे एक अलग नाम से भी जानते हैं acetaminophen. जो हमारी ये paracetamol है, ये paracetamol केमिकली पैरा एमिनोफिनॉल डेरिवेटिव है। Chemically it is para aminophenol derivative. और जो ये पैरा एमिनोफिनॉल डेरिवेटिव है, इस कैटेगरी के अंदर दो ड्रग आते हैं, एक को कहते हैं Phenacetin और दूसरे को कहते हैं paracetamol.
अब हम लोग इसके नाम को देखते हैं कि इसका नाम paracetamol क्यों है। जो paracetamol है ये केमिकली पैरा एसिटाइल एमिनोफिनॉल है। Chemically it is para acetyl aminophenol और इसी को हम लोगों ने शॉर्ट किया और नाम दे दिया गया paracetamol. Paracetamol क्लियर होगी बात ये कि पैरा एसिटाइल एमिनोफिनॉल है, उसी को साइंटिस्ट ने एक नाम दिया that is the paracetamol. इसी का दूसरा नाम acetaminophen हुआ, वो नाम भी इसी नाम से आ रहा है हमारा, that is the para acetyl aminophenol, acetyl aminophenol, और इसी को शॉर्ट करके एक नाम दिया गया acetaminophen. तो इस तरह से हम लोगों ने paracetamol का, साइंटिस्ट ने paracetamol का दो नाम रखा, एक रखा गया paracetamol और दूसरा नाम रखा गया acetaminophen. मैं उम्मीद करता हूं कि अब आपको इस acetaminophen को याद करने में आसानी होगी। वेरी सिंपल, एसिटाइल एमिनोफिनॉल, इसी को शॉर्ट में किया गया that is the acetaminophen. अब आइए हम लोग शुरू करते हैं अपने टॉपिक को कि paracetamol है क्या। तो जो ये paracetamol है, ये paracetamol हमारी पैरा एमिनोफिनॉल डेरिवेटिव है, जिसके अंदर दो ड्रग्स यूज होती हैं। एक का नाम है Phenacetin और दूसरे का नाम है paracetamol. लेकिन जो ये Phenacetin है, ये Phenacetin एक साइड इफेक्ट या टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, जिसे कहते हैं analgesic abuse nephropathy. Analgesic abuse nephropathy means कि हम यदि Phenacetin का यूज लंबे समय तक एज ए एनाल्जेसिक करेंगे तो ये हमारे किडनी के ऊपर इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे और किडनी के शेप को चेंज कर देती हैं, और इसे हम लोग कहते हैं नेफ्रोपैथी। नेफ्रो वर्ड आया किससे? नेफ्रॉन, मीन्स जो किडनी के अंदर नेफ्रॉन है उस नेफ्रॉन के अंदर चेंजेस आनी शुरू हो जाएंगी और उससे जो हमारी किडनी है, ये किडनी का जो फंक्शंस हैं वो फंक्शंस डिस्टर्ब हो जाएगा और उस डिस्टर्बेंस को नाम देते हैं it is the nephropathy. तो Phenacetin एक टॉक्सिक ड्रग है जो कि एनाल्जेसिक एब्यूज नेफ्रोपैथी प्रोड्यूस करता है। ये जो हमारी एनाल्जेसिक एब्यूज नेफ्रोपैथी है, इसके चलते Phenacetin को बैन कर दिया गया कि इसका यूज हम लोग एज ए एनाल्जेसिक ड्रग नहीं करेंगे।
इसी Phenacetin का थोड़ा सा केमिकल चेंज करते हैं और इस Phenacetin को हम लोग डीइथाइलेशन करेंगे। डीइथाइलेशन करने से जो Phenacetin होंगी वो एक नया कंपाउंड का फॉर्मेशन करती हैं और उस कंपाउंड का नाम होता है it is paracetamol. और ये जो paracetamol है यह एक सेफ ड्रग है जिसका यूज हम लोग एनाल्जेसिक या Antipyretic के रूप में कर सकते हैं। अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि जो paracetamol है ये इस paracetamol का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, ये किस तरह से हमारी बॉडी के अंदर एनाल्जेसिक और Antipyretic इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। वेरी सिंपल, हम सभी जान चुके हैं कि हमारी बॉडी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन्स की सिंथेसिस होती है और वो सिंथेसिस कहाँ से होंगी, तो फ्रॉम the arachidonic acid, कि हमारी बॉडी एराचिडोनिक एसिड को प्रोस्टाग्लैंडिन्स में कन्वर्ट करती है। और इसके कन्वर्सन के लिए जिस एंजाइम का यूज होता है उस एंजाइम का हम लोग नाम देते हैं साइक्लोऑक्सीजिनेज। और ये साइक्लोऑक्सीजिनेज टू टाइप्स की होती हैं, that is the COX-1 and COX-2, means cyclooxygenase 1 and cyclooxygenase 2। इसकी प्रोस्टाग्लैंडिन्स की बायोसिंथेसिस कैसे होती है इनका डिटेल हम लोग स्टडी कर चुके हैं। मैं उसके सिंथेसिस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से उस लिंक पे जा सकते हैं और प्रोस्टाग्लैंडिन के बायोसिंथेसिस को समझ सकते हैं। अब हम लोग आते हैं अपने paracetamol पे। तो जो ये paracetamol है, paracetamol इस पॉक्स एंजाइम को ब्लॉक कर देंगे। अब जब ये पॉक्स एंजाइम ब्लॉक हो जाएगा, मीन्स ये पॉक्स एंजाइम paracetamol के द्वारा कंज्यूम कर ली जाएंगे, then this POX enzyme will not be available to convert prostaglandin G2 into prostaglandin H2। और जब प्रोस्टाग्लैंडिन H2 का कन्वर्शन रुक जाएगा, उस कंडीशन में हमारी बॉडी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन की जो फर्दर सिंथेसिस है वो फर्दर सिंथेसिस ब्लॉक हो जाएंगी। और जब ये फर्दर सिंथेसिस ब्लॉक हो जाएंगी तो प्रोस्टाग्लैंडिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, और जब प्रोस्टाग्लैंडिन का फॉर्मेशन नहीं होगा तो हमारे बॉडी के अंदर जो पेन हमें महसूस हो रही है, जो दर्द हमें महसूस हो रही है, वो दर्द महसूस नहीं होगी, पेन महसूस नहीं होगी, Fever नहीं होगा और Inflammation भी नहीं होगा।
अब यहाँ पे बॉडी का कुछ पार्ट ऐसा होगा जहाँ पे पॉक्स का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है और वहाँ पे पॉक्स का कंसंट्रेशन इतना ज़्यादा होगा कि paracetamol उस सभी पॉक्स को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। Not in all part, in some part of the body like inflammation site, कि यदि कहीं पे कोई चोट लग गया हो, कोई कट लग गई हो और उस चोट या कट के कारण Inflammation हो गई तो वहाँ पे पॉक्स का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होगा। नतीजा कि paracetamol उन सभी पॉक्स को कंज्यूम नहीं कर पाएंगी, सभी पॉक्स को कंट्रोल नहीं कर पाएंगी। उसी तरह से दूसरा साइट हमारा है ल्यूकोसाइट्स। जो ल्यूकोसाइट्स है उन ल्यूकोसाइट्स में भी पॉक्स का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है। सिमिलरली जो प्लेटलेट्स हैं उन प्लेटलेट्स में भी पॉक्स का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है। मीन्स कि इन साइज पे हमारी paracetamol अपना इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर सकती। अब इनमें से हम लोग एक साइट के बारे में डिस्कस करते हैं, that is the inflammation site. अब हम लोग क्या कह रहे हैं कि paracetamol is not a anti inflammatory agent. ये एंटी इंफ्लामेटरी एजेंट नहीं है, ये Inflammation को ब्लॉक नहीं कर पा रहा है। क्या कारण हुआ? क्योंकि Inflammation के साइट पे प्रोस्टाग्लैंडिन्स का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होगा और जब कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स को paracetamol ब्लॉक नहीं कर पाएंगी, इनहिबिट नहीं कर पाएंगे। नतीजा कि वहाँ पे Inflammation मौजूद रहेगी even in presence of the paracetamol. इसलिए हम कहते हैं कि paracetamol is a very poor anti inflammatory agent. अब चूंकि ये पुअर एंटी इंफ्लामेटरी एजेंट है, इसलिए paracetamol को हम लोग non steroidal anti inflammatory drugs के कैटेगरी में नहीं रखते। क्यों नहीं रखे समझ गए होंगे, क्योंकि सारी की सारी non steroidal anti inflammatory drugs prostaglandin के सिंथेसिस को ब्लॉक करती हैं to produce the anti inflammation effect. लेकिन paracetamol प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक तो कर रही हैं, लेकिन ये जहां Inflammation साइट है वहां के Inflammation को, वहां के प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक नहीं कर पाती और इसलिए इसे हम लोग एंटी इंफ्लामेटरी एजेंट नहीं कहेंगे। और चूंकि ये एंटी इंफ्लामेटरी एजेंट नहीं है, इसलिए इसे हम लोग NSAIDs means non steroidal anti inflammatory drugs के कैटेगरी में या इस ड्रग्स के ग्रुप के अंदर paracetamol को इंक्लूड नहीं किया जाता। इसे हम लोग कहेंगे कि paracetamol is a antipyretic analgesic, means ये Antipyretic भी है और एनाल्जेसिक है, but it is not a anti inflammatory, it is not a non steroidal anti inflammatory drugs.
अब आइए थोड़ा सा हम लोग जानते हैं कि paracetamol एनाल्जेसिक इफेक्ट कैसे प्रोड्यूस कर रहा है या paracetamol antipyretic इफेक्ट कैसे प्रोड्यूस कर रहा है। बॉडी का कुछ पार्ट्स जैसे कि वस्कुलर एंडोथेलियल सेल्स या न्यूरॉन्स या सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इन पार्ट्स में जो पॉक्स का कंसंट्रेशन होता है वो पॉक्स का कंसंट्रेशन काफ़ी कम होगा और जब यहाँ पे पॉक्स का कंसंट्रेशन कम होगा तो इन एरियाज़ में, इन पार्ट्स में जो paracetamol पहुँचेंगी उन पार्ट्स में प्रोस्टाग्लैंडीन के सिंथेसिस को ब्लॉक कर देंगी। मीन्स कि इस एरिया के द्वारा जो इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है वहाँ पे paracetamol अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। जैसे फॉर एग्जांपल हम लेते हैं कि न्यूरॉन्स है, न्यूरॉन्स के पास जब प्रोस्टाग्लैंडीन की सिंथेसिस होंगी तो वहाँ पर पेन का सेंसेशन हमें महसूस होगा, दर्द हमें महसूस होगा। अब जब हम paracetamol लेंगे तो paracetamol न्यूरॉन्स के आसपास के प्रोस्टाग्लैंडिन्स को ब्लॉक कर दे रही हैं और जब यहाँ पे ब्लॉक हो जाएंगी प्रोस्टाग्लैंडिन तो जो पेन का सेंसेशन है वो सेंसेशन हमें महसूस नहीं होगा और इसीलिए ये यहाँ पे एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे। दूसरा हम पार्ट लेते हैं, that is the central nervous system CNS। जो CNS में प्रोस्टाग्लैंडिन्स होती हैं वो प्रोस्टाग्लैंडिन्स CNS के हाइपोथैलेमस को अफेक्ट करती हैं। हाइपोथैलेमस हमारे बॉडी का थर्मो रेगुलेटरी सेंटर है, टेम्परेचर रेगुलेटरी सेंटर है कि हमारे बॉडी का जो टेम्परेचर है वो इसी हाइपोथैलेमस के द्वारा एडजस्ट किया जाता है, मेंटेन किया जाता है। Means this hypothalamus act as a thermostat, कि हमारे बॉडी का जो थर्मोस्टेट है वो थर्मोस्टेट कौन सा है, that is the hypothalamus. अब जब यहाँ पे प्रोस्टाग्लैंडिन की सिंथेसिस हो जाएंगी तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन हाइपोथैलेमस को डिस्टर्ब कर देगा। मीन्स CNS के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस हो गई, किसी भी कारण से हुई हो, प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस हो गई तो वो हाइपोथैलेमस को डिस्टर्ब कर देगा। और जब वो हाइपोथैलेमस डिस्टर्ब होगा तो वहाँ पे क्या होगा कि बॉडी का जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, वहाँ पे Fever प्रोड्यूस हो जाएंगी। अब हमारी जो paracetamol है ये paracetamol इस प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक कर देंगे। मीन्स हाइपोथैलेमस के पास जो प्रोस्टाग्लैंडिन है या जो CNS में प्रोस्टाग्लैंडिन है उन प्रोस्टाग्लैंडिन्स को paracetamol ब्लॉक कर देंगी। और जब paracetamol ब्लॉक कर देंगी तो जो हाइपोथैलेमस है ये हाइपोथैलेमस अपने नॉर्मल स्टेज में आ जाएगा और जो बॉडी का इंक्रीज टेम्परेचर था वो टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएंगी, वो टेम्परेचर कम हो जाएंगी। इस तरह से paracetamol antipyretic effect produce कर रहा है।
अब देखिए, हम लोगों ने स्टार्टिंग में क्या स्टडी किया था कि paracetamol सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर अफेक्ट करके अपना antipyretic इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, लेकिन हम इसे नारकोटिक ड्रग के कैटेगरी में नहीं रखते। यूजुअली क्या होता है कि जो ड्रग सीएनएस के ऊपर एक्ट कर रहा है और अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, वैसे ड्रग को हम लोग नारकोटिक ड्रग कहते हैं। लेकिन paracetamol को हम नारकोटिक ड्रग नहीं कहते। क्यों नहीं कहते? ये सीएनएस के ऊपर एक्ट तो कर रहा है, लेकिन ये सीएनएस में किसी भी तरह का डिप्रेशन प्रोड्यूस नहीं कर रहा, ये सीएनएस को डिप्रेस नहीं कर रहा, सीएनएस पे सीडेशन का इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, ये या सीएनएस में एंग्जाइटी को ये कंट्रोल करने के लिए कुछ भी नहीं कर रहा है। सिंपली ये क्या कर रहा है कि it regulate the hypothalamus, कि ये सिर्फ हाइपोथैलेमस को रेगुलेट कर रहा है, और इसीलिए हम paracetamol को नॉन नारकोटिक ड्रग कहेंगे या कहेंगे it is a non narcotic analgesic या नॉन नारकोटिक antipyretic. Clear हुई बात ये कि paracetamol क्यों नॉन नारकोटिक ड्रग के कैटेगरी में आता है, even it is acting on the CNS या acting inside the central nervous system. दूसरा पॉइंट कि जब हम paracetamol देते हैं तो paracetamol के बारे में यह भी कहा जाता है कि बॉडी का जो रेज्ड टेम्परेचर है, बॉडी का जो इंक्रीज्ड टेम्परेचर है, उसको ये डाउन करके नॉर्मल पे ले आएगा। लेकिन यदि मान लीजिए कि हमारी बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर है और हमने बॉडी के अंदर paracetamol एडमिनिस्टर कर दिया, उस कंडीशन में paracetamol हमारे बॉडी के टेम्परेचर को फर्दर डिक्रीज नहीं करेगा, मीन्स फर्दर उसके टेम्परेचर को कम नहीं करेगा, मीन्स वहाँ पर हाइपोथर्मिया का स्टेट प्रोड्यूस नहीं होगा। देखिए दो वर्ड है, एक को कहते हैं हाइपोथर्मिया और दूसरे को कहते हैं हाइपरथर्मिया। मीन्स जब बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा हो जाए तब कहेंगे it is hyperthermia, और जब बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा हो जाता है तब हम कहते हैं it is hyperthermia. और जब बॉडी का टेम्परेचर बॉडी के नॉर्मल टेम्परेचर से कम हो जाता है तब हम उसे कहते हैं it is hypothermia. तो paracetamol की एक खासियत होगी कि यदि हमारी बॉडी हाइपरथर्मिया स्टेज में है, मीन्स हमारे बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा है, तो उस टेम्परेचर को वो नॉर्मल कंडीशन में लेकर आ जाएगा। लेकिन सपोज करें कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर ऑलरेडी नॉर्मल स्टेज में है और उस कंडीशन में हमने बॉडी के अंदर paracetamol एडमिनिस्टर कर दिया, तो हमारी बॉडी में ये हाइपोथर्मिया प्रोड्यूस नहीं करता।
मीन्स नॉर्मल टेम्परेचर है तो टेम्परेचर वहीं पे कांस्टेंट रहेगा। कारण समझ गए होंगे कि हमारे बॉडी के अंदर किसी भी कारण से हाइपोथैलेमस डिस्टर्ब हो गया और उससे हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया। और ये बॉडी टेम्परेचर कब बढ़ेगा, हाइपोथैलेमस कब बढ़ेगा, जब वहाँ पे प्रोस्टाग्लैंडीन सिंथेसाइज हो रहा है। paracetamol इस प्रोस्टाग्लैंडीन सिंथेसिस को ब्लॉक कर दिया, हाइपोथैलेमस नेचुरली अपने नॉर्मल स्टेज में आ जाएगा। अब यदि यहाँ पे सपोज करें कि हमारे बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर है, इसका मतलब कि हाइपोथैलेमस के पास कोई भी प्रोस्टाग्लैंडीन नहीं पाया गया, नहीं अवेलेबल है। अब उस कंडीशन में paracetamol हाइपोथैलेमस तक पहुंच तो जाएगा, लेकिन चूंकि वहां पे प्रोस्टाग्लैंडीन अवेलेबल नहीं है तो ये paracetamol अपना किसी भी तरह का कोई इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं करेगा। और इसीलिए हम कहते हैं कि paracetamol हाइपर टेम्परेचर को, हाई टेम्परेचर को रिड्यूस करके नॉर्मल पे ले आएगा, लेकिन नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर को हाइपोथर्मिया मीन्स नॉर्मल से नीचे टेम्परेचर डाउन नहीं करेगा। दूसरा सीएनएस इफेक्ट कि सीएनएस के ऊपर एक क्या होगा कि सीएनएस पे ये एक्ट करेगा तो हमारी बॉडी या सीएनएस का जो थ्रेशोल्ड है, थ्रेशोल्ड मतलब होता है बर्दाश्त करने की क्षमता। सपोज करें कि हमारे बॉडी में पेन है और उसे हम टॉलरेट कर रहे हैं, हमें पेन महसूस नहीं होता। जैसे आप देखते होंगे कि दो अलग अलग पर्सन हैं और दोनों को एक तरह का पेन दिया जाए, एक तरह की कोई स्टिमुली दी जाए टू प्रोड्यूस the pen, तो आप देखेंगे कि एक पर्सन के बॉडी में दर्द महसूस होगा और दूसरा पर्सन उसी पेन को महसूस नहीं करेगा। वो क्यों नहीं हो रहा है? This is the due to the threshold, कि हर एक बॉडी को पेन बर्दाश्त करने की अपनी एक थ्रेशोल्ड होती है और उस थ्रेशोल्ड तक जब तक पेन नहीं पहुंचेगा वो बॉडी पेन को महसूस नहीं करेंगी। paracetamol क्या करेगा कि जो ये थ्रेशोल्ड वैल्यू है, इस थ्रेशोल्ड वैल्यू को इंक्रीज कर देगा। नतीजा क्या होगा कि बॉडी में पेन का सिम्टम तो है लेकिन हमारा बॉडी उस पेन को महसूस नहीं कर रहा है। तो और इस तरह से ये paracetamol एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर देंगी। तो हम समझ गए होंगे कि paracetamol सीएनएस के ऊपर एक्ट करके दोनों इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं, that is the antipyretic effect and analgesic effect by acting on the CNS। लेकिन ये किसी भी तरह का कोई सीडेशन या कोई एंग्जाइटी को रिड्यूस करने वाला काम नहीं करती हैं, ब्रेन को किसी तरह से ब्रेन के स्टेटस को अल्टर नहीं करती हैं। इसीलिए इसे हम लोग नारकोटिक ड्रग या नारकोटिक एनाल्जेसिक के कैटेगरी में नहीं रखेंगे। क्लियर होगी बात ये कि सीएनएस के ऊपर ये एक्ट करके क्या क्या काम कर रहा है, तो it is acting as a antipyretic and analgesic, और पेरीफेरी में न्यूरॉन के ऊपर ये एक्ट करके एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर रही हैं। और इस तरह से हम देखते हैं कि जो paracetamol है वो paracetamol Antipyretic ड्रग है, paracetamol एंटी एनाल्जेसिक ड्रग है, but it is a poor anti inflammatory agent. अब हम लोग जानते हैं इसके फार्माकोकाइनेटिक्स के बारे में कुछ कोशिश जानने की कोशिश करते हैं कि what is the pharmacokinetic of the paracetamol. Paracetamol को जब हम जीआईटी के अंदर एडमिनिस्टर करेंगे तो वहाँ से ये कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाएंगे। इसका बहुत आसानी से जीआईटी से एब्जॉर्प्शन हो जाती हैं और बहुत आसानी से हमारे पूरे बॉडी में ये डिस्ट्रीब्यूट भी हो जाता है। मीन्स एब्जॉर्प्शन और डिस्ट्रीब्यूशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई उसमें विशेष जानकारी हासिल करने की आवश्यकता नहीं है। अब हम लोग आते हैं इसके मेटाबॉलिज्म पे। तो paracetamol का मेटाबॉलिज्म हमारे बॉडी के अंदर लीवर के अंदर होती है। मीन्स बॉडी में जो लीवर है उस लीवर में paracetamol का मेटाबॉलिज्म होती है। और ये जो मेटाबॉलिज्म है उसका जो प्रोसेस है that is the conjugation. Means किसी दूसरे केमिकल जो लीवर के अंदर दूसरे केमिकल्स अवेलेबल हैं उन केमिकल के साथ ये कंबाइन करेंगे और कंबाइन होने से ये paracetamol इनएक्टिवेट हो जाएंगी या मेटाबोलाइट्स में कन्वर्ट हो जाएंगी और वो मेटाबोलाइट्स हमारे बॉडी से एक्सक्रीट हो जाएगा। अब जो ये जिस केमिकल से कंबाइन करेंगी, जिस केमिकल से कंजुगेट करेंगी, मेनली वैसे 3 केमिकल्स हैं जो लीवर के अंदर पाई जाती हैं। वो हमारा है glucuronic acid, sulphuric acid and cysteine. इसका जो 60% paracetamol होगा जो लीवर के अंदर होगा वो ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ कंबाइन करेगा और वहाँ पर एक नया कंपाउंड बनाएगा that is called the paracetamol glucuronide, paracetamol glucuronide. ठीक उसी तरह से ये सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कंबाइन करेगा, कंजुगेट करेगा 35% और वहाँ बनाएगा ये paracetamol सल्फेट। और अबाउट 3% जो ड्रग होंगी paracetamol वो सिस्टीन के साथ कंजुगेट करेंगी और paracetamol सिस्टीन का फॉर्मेशन करती हैं। क्लियर होगी बात ये बहुत ही सिंपल कि paracetamol लीवर के अंदर इसका जो 60% पार्ट होगा वो ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ कंबाइन करेगा और ग्लूकोरोनाइड बनाएगा। 35% सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कंबाइन करेगा और वो सल्फेट बनाएगा और 3% सिस्टीन के साथ कंबाइन करके सिस्टीन कंपाउंड बनाएगा।
यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, ये जो कंपाउंड्स बन रही हैं हमारी ग्लूकोरोनिक एसिड से या सल्फ्यूरिक एसिड से या सिस्टीन से, ये इनका कोई हार्मफुल इफेक्ट, कोई टॉक्सिक इफेक्ट हमारे बॉडी पे नहीं होगा और बॉडी इन कंपाउंड्स को बहुत आसानी से यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट कर देंगी। लेकिन इसका स्मॉल अमाउंट, paracetamol का स्मॉल अमाउंट जो होगा, बहुत वेरी स्मॉल अमाउंट मेटाबोलाइज होता है एक एंजाइम के द्वारा, जिस एंजाइम का नाम है साइटोक्रोम P450। एक एंजाइम का सिस्टम है हमारे बॉडी के लीवर के अंदर, एक एंजाइम सिस्टम पाई जाती है, उस एंजाइम सिस्टम का नाम है साइटोक्रोम P450, cytochrome P450। और ये एंजाइम paracetamol के स्मॉल अमाउंट को N-acetyl benzene quinine amine के रूप में कन्वर्ट कर देंगी। ये क्या नाम हुआ, मैं फिर से वो नाम दे रहा हूँ, N-acetyl benzoquinone imine, जिसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं NAQBI। ये जो NAQBI है, it is a toxic in nature, इसकी बॉडी के अंदर पर टॉक्सिसिटी होती है, ये बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है और ये बॉडी में के लीवर को डैमेज कर सकता है। मीन्स कि यदि हम एक्सेस अमाउंट, यदि paracetamol का हम नॉर्मल डोज लेंगे उस कंडीशन में इसका फॉर्मेशन नहीं होगा, और यदि इसका फॉर्मेशन हो भी गया तो ये हमारे इस ग्लूकोरोनाइड के द्वारा न्यूट्रलाइज कर दी जाएंगी या ग्लूकोरोनिक एसिड के द्वारा न्यूट्रलाइज कर दी जाएंगी और ये हमारे लीवर में किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। लेकिन यदि हमने paracetamol का ओवरडोज ले लिया, मीन्स जो स्पेसिफाइड डोज है उससे ज़्यादा अमाउंट हमने paracetamol ले लिया, उस कंडीशन में हमारे बॉडी के अंदर NAQBI का फॉर्मेशन ज़्यादा हो जाएगा और ये जो ग्लूकोरोनिक एसिड है, ये ग्लूकोरोनिक एसिड इस NAQBI को न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएंगी, मेटाबोलाइज नहीं कर पाएंगे। नतीजा it may cause hepatotoxicity, इसे कहेंगे हिपैटोटॉक्सिसिटी। हिपैटोटॉक्सिक मतलब क्या हो गया कि जो लीवर को डैमेज कर रहा है। तो इस तरह से जो paracetamol है, ये paracetamol एक सेफ ड्रग है, लेकिन यदि हम इसका ओवरडोज लेंगे तो ये हिपैटिक टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस कर सकता है, हमारे लीवर को डैमेज कर सकता है। इसका डिटेल हम लोग तब स्टडी करेंगे जब हम जानेंगे अबाउट the paracetamol poisoning. अभी सिर्फ हम इतना जानते हैं कि paracetamol का यदि हम ओवरडोज लेंगे तो वो ओवरडोज से जो मेटाबोलाइट्स बनेंगी, स्पेशली जो NAQBI है, ये जो मेटाबोलाइट बन रही हैं, ये मेटाबोलाइट हमारे लीवर को डैमेज कर सकती हैं, ये लीवर के लिए नुकसानदायक होंगे।
अब हम आते हैं साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो जो paracetamol है इसका एज सच कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट हमारे बॉडी पे नहीं पाया जाएगा। और कब तक ये सीरियस साइड इफ़ेक्ट नहीं पाया जाएगा? जब हम उसका थेराप्यूटिक डोज लेंगे। Means in the therapeutic dose paracetamol does not have any serious side effect और any threat for our life. और इसीलिए इसको हम लोग OTC category के अंदर रखते हैं कि विदाउट प्रेस्क्रिप्शन कोई भी पर्सन paracetamol को परचेज कर सकता है। फिर भी इन रेयर केस कभी कभी हमारे बॉडी के अंदर कुछ सिम्टम्स डेवलप हो सकते हैं, कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो सकते हैं। वो हमारा है skin rashes, minor allergic reactions and change in the leukocyte count. इसके अलावा यदि हम इसको लॉन्ग टर्म तक यूज़ करेंगे, काफ़ी ज़्यादा यूज़ करेंगे, तब ये रीनल ट्यूबुलर में नेक्रोसिस मीन जो हमारी किडनी है उनके सेल को डैमेज कर सकती हैं, हाइपोग्लाइसेमिया प्रोड्यूस कर सकती हैं और ये कॉमा भी प्रोड्यूस कर सकती हैं। But these are the very rare side effect और ये तभी प्रेसिपिटेट होता है जब हम लार्ज डोज बहुत लंबे समय तक paracetamol का लेते रहें। अब हम लोग आते हैं next topic, that is the therapeutic use of the paracetamol. हम सभी को मालूम है कि paracetamol एक Antipyretic ड्रग है और यह एक एनाल्जेसिक ड्रग है कि जिसका थेराप्यूटिक यूज हो गया, it is antipyretic and it is analgesic. और यहाँ तक कि it is use as a substitute of aspirin, कि हम एस्प्रिन के सब्स्टिट्यूट के रूप में भी paracetamol का यूज कर सकते हैं, क्योंकि एस्प्रिन के अंदर कुछ टॉक्सिक इफेक्ट होती हैं, कुछ साइड इफेक्ट होती हैं जो हम लोगों ने पिछली क्लास में स्टडी कर लिया था, और वो साइड इफेक्ट इस paracetamol में नहीं पाई जाएंगी। एस्प्रिन भी एनाल्जेसिक है, paracetamol भी एनाल्जेसिक है, लेकिन एस्प्रिन के द्वारा कुछ साइड इफेक्ट प्रोड्यूस की जाती हैं, वो साइड इफ़ेक्ट हमारे paracetamol में नहीं पाई जाती हैं। देखिए वो साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं? वो साइड इफ़ेक्ट्स हमारी हैं that is the respiratory stimulation, कि जो एस्प्रिन है हमारे रेट ऑफ रेस्पिरेशन को इंक्रीज करता था, हमारे बॉडी के एसिड बेस बैलेंस, वो एसिडिक ड्रग है तो हमारे बॉडी के एसिड बेस बैलेंस को डिस्टर्ब करता था, हमारे बॉडी के अंदर रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज करता था, बॉडी के अंदर जो स्टमक है उस स्टमक में जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उन म्यूकस मेम्ब्रेन को ये डिस्टर्ब करता था, उसके चलते स्टमक में अल्सरेशन और ब्लीडिंग की प्रॉब्लम आ सकती थी। जो प्लेटलेट्स हैं ये प्लेटलेट्स के फंक्शंस को भी एस्प्रिन अफेक्ट करता है, जिससे कि जो ब्लीडिंग टाइम होती है वो ब्लीडिंग टाइम इंक्रीज हो जाती है, और ये जो एस्प्रिन है वो यूरिकोसूरिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता था। Means these are the side effect of the aspirin. लेकिन जब हम paracetamol का यूज़ करते हैं उस कंडीशन में paracetamol इन साइड इफ़ेक्ट्स को प्रोड्यूस नहीं करता। चलिए, ये तो सभी जगह लिखा हुआ होगा, सभी बुक में भी आप पढ़ लिए होंगे कि paracetamol ये सारे साइड इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस नहीं करेंगी जो सारी साइड इफ़ेक्ट एस्प्रिन के द्वारा प्रोड्यूस की जाती हैं। अब हम लोग थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करते हैं कि क्यों paracetamol क्यों इन साइड इफ़ेक्ट को प्रोड्यूस नहीं करती हैं और एस्पिरिन क्यों इन साइड इफ़ेक्ट्स को प्रोड्यूस करती हैं। फिर से हम लोग अपने आप को रिवाइज करते हैं और वो हमारा है that is the synthesis of prostaglandin। कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन है उसकी सिंथेसिस जो हमारी रीनल मीन्स किडनी के अंदर हो रही है, प्लेटलेट्स पे है और हमारी जो क्या इसका नाम कहते हैं स्टमक, इस स्टमक के ऊपर हो रही है। तीन जगह है प्रोस्टाग्लैंडिन का इफेक्ट कि प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस स्टमक के अंदर होती है, प्लेटलेट्स में होती है और रीनल सिस्टम में होती है। जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स नेचुरली हमारे रीनल सिस्टम में डेवलप होती हैं वहाँ पर ये प्रोस्टाग्लैंडिन ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करती हैं। मीन्स वो जो हमारी किडनी है उस किडनी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन ब्लड वेसल्स की डायलेशन करती हैं और नतीजा क्या होगा कि ब्लड वेसल जब डायलेट होगा तो वहाँ रेट ऑफ एक्सक्रीशन जो होंगी वो बढ़ जाएंगी, किडनी प्रॉपर फंक्शन करेंगी। दूसरा, प्रोस्टाग्लैंडिन जब थ्रोम्बोसाइट्स के अंदर सिंथेसाइज होती हैं, थ्रोम्बोसाइट में सिक्रेट होती हैं, तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन इनके प्लेटलेट्स को एग्रीगेशन करती हैं, प्लेटलेट्स को आपस में कंबाइन करती हैं। ये क्लॉटिंग फैक्टर्स को बेस्ट हम कहेंगे कि प्रोस्टाग्लैंडिन जो क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं उन क्लॉटिंग फैक्टर्स के सिंथेसिस को स्टिमुलेट करती हैं। मीन्स जो प्रोस्टाग्लैंडिन होगा वो क्लॉटिंग फैक्टर्स के सिंथेसिस को अफेक्ट करेंगी और वो प्रोस्टाग्लैंडिन वहाँ से ब्लड को क्लॉट करवाएंगी। और तीसरा होता है स्टमक के अंदर जो प्रोस्टाग्लैंडिन होती हैं ये म्यूकस के सिंथेसिस को स्टिमुलेट करती हैं। जो वहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन है और वहाँ पे जो म्यूकस का फॉर्मेशन हो रहा है उस म्यूकस के फॉर्मेशन में हेल्प करती हैं हमारी ये प्रोस्टाग्लैंडिन। और ये म्यूकस प्रोटेक्ट करता है स्टमक के वाल को from the attack of acid, कि जो हमारे स्टमक के अंदर एसिड अवेलेबल है, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड अवेलेबल है या जो हमारी जो एंजाइम्स अवेलेबल है, इन एंजाइम्स से और इस एसिड से ये म्यूकस स्टमक के वाल को प्रोटेक्ट करता है। जब हम एस्प्रिन देते हैं तो एस्प्रिन क्या करेगा कि प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक कर देगा। प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक होते ही क्या होगा कि रीनल किडनी मतलब कि किडनी के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाएंगी, ब्लड फ्लो कम होगा और it will cause the uricosuric effect, means proper urea का फिल्टरेशन नहीं होगा।
दूसरा, जब ये एस्प्रिन हम देंगे तो एस्प्रिन क्या करेगा कि प्लेटलेट्स में जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसाइज हो रही हैं उस प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को ब्लॉक कर देगा, कम कर देगा। नतीजा, क्लॉटिंग फैक्टर्स नहीं बनेंगे और जो प्लेटलेट्स होंगे वो प्लेटलेट्स फ्रीली मूव करेंगे और यदि कहीं कट लग गई तो वहाँ जो ब्लीडिंग होगी, चूँकि क्लॉटिंग फैक्टर नहीं है तो ब्लीडिंग अनस्टॉप्ड होंगी, जो ब्लीडिंग होगी बहुत ज़्यादा ब्लीड हो जाएगा। तीसरा, एस्प्रिन जब प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक करेंगे, नतीजा क्या होगा कि गैस्ट्रिक मीन्स स्टमक के वाल पे म्यूकस का सिंथेसिस भी ब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन म्यूकस को सिंथेसाइज कर रहा था। अब जब प्रोस्टाग्लैंडिन की म्यूकस का सिंथेसिस ब्लॉक हो गया तो इस स्टमक के अंदर जो HCl available है या जो एंजाइम अवेलेबल है वो स्टमक के वाल को डाइजेस्ट करना शुरू कर देंगी और जब वहाँ वाल को वो डाइजेस्ट करेंगी तो वहाँ पे अल्सर का डेवलपमेंट हो जाएगा। तो these are the side effect of the aspirin. लेकिन जब हम paracetamol लेते हैं तो paracetamol भी प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक करता है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने स्टडी किया कि जो पॉक्स एंजाइम, हम लोग क्या स्टडी किए कि paracetamol किसको ब्लॉक कर रहा है, पॉक्स को। तो जो पॉक्स एंजाइम है, ये पॉक्स एंजाइम किडनी के अंदर, इन प्लेटलेट्स में और स्टमक के वाल पे बहुत ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती हैं। और ये पॉक्स एंजाइम वहाँ पे इतना ज़्यादा होंगे कि paracetamol इन सभी पॉक्स को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, सभी पॉक्स को ब्लॉक नहीं कर पाएंगे। और जब वो पॉक्स को ब्लॉक नहीं कर पाएंगे मीन्स कि इन पार्ट्स में प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को paracetamol स्टॉप नहीं करेगी। और जब इन पार्ट्स में paracetamol का सिंथेसिस स्टॉप नहीं होगा तो जो साइड इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस हो रही थी due to blockage of the prostaglandin, वो साइड इफ़ेक्ट यहाँ पे paracetamol प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं इस पॉइंट को समझाने में कामयाब हुआ हूँगा, आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी यदि आपको ये पॉइंट क्लियर नहीं हो रही है कहीं पे तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर लिखें और उसका मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि मैं रिप्लाई दूं और आपके डाउट्स को क्लियर करूं। Thank you very much. लेकिन लास्ट में मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि आप अपना पॉजिटिव या निगेटिव कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, मुझे उसकी आवश्यकता है। आपके उसी कमेंट से मुझे पता चलेगा कि मैं जो ये क्लास ले रहा हूँ, जो क्लास ये डिलीवर कर रहा हूँ, वो आपके लिए यूजफुल है या नहीं है। Thanks a lot for remaining with me for a such long duration. Thanks a lot.